देखो रिवस के आधात देखो रिवस में यह तो बैट गया रिवस काम खतम है रिवस गया है कौन से बस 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 अरह भाई बस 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 बहुत ही नॉर्मल जमीन है रेतिली और यहां पर पहले डिस्क प्लाव चलाए वह हुए इसलिए यहां पर पता नहीं चल रहा है रिवस का सही से तो वह दूसरी जगह हम कड़क वाली जमीन पर टेस्ट कर लेंगे रिवस का लेकिन एक टेस्ट और भी करते हैं यहां पर ऐसे गुमाओ बारासो आर्पीम बारासो ए टूविल ड्राइगल टूविल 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 ठीक है कल्टिवेटर दबाना पूरी हो ठीक है जान दो अब देखो यह दोनों यह भी टूविल ड्राइब में चल रहे हैं 735 यह भी बारासो पे यह भी बारासो पे यह जमीन बहुत ही नॉर्मल यह रेतिली जमीन है इसी हिसाब से ठीक है कड़क जमीन पर यहां पर भी बाद में चेक करेंगे यह देखो अब ही उसकी आलत देखो यह फॉर बाए फॉर है टूविल में चल रहा है फॉर लगा फॉर वह बंद हो रहा है मतलब कि इतना लोड है यहां पर इसी जमीन पर अब देखो यह फॉर पर फॉर में करने के बाद बहुत लोड एक्दम देल लेता है चारो टायर नॉर्मल चल होता है जब कि टूविल में में यहां पर यहां पर इसी जमीन में बहुत आलत खराब होती है कहें को के साधीच है बाइट साबीत होता हुए जिन बैयों मैं ऐसे जमीन वागेरह हो जधा जमीन हो परिशान होते हो यह से तो वो फॉर बाइब फॉर की तरह एक बार सोच सकते हैं और है उसी नहीं के पória why फॉर्विल ड्राइब में चल रहा है इसी को टूविल में करते हैं तो थोड़ा सा लोड बढ़ता है तो भाई हो यह था फॉर्वड का फाइदा आपके लिए यह होता है बागे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें धन्यवाज फॉर आए तो लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जरू करें तो नहीं वाज जाए जवाज जाए कि स्वाहाँ